सोयाबीन की कीमतों में आ रही गिरावट से न केवल किसान परेशान हैं, बल्कि व्यापारी भी काफ़ी परेशान नजर आ रहे हैं। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि सोयाबीन का बाजार आगे कैसा रह सकता है। दरअसल बीते सप्ताह के दौरान भी सोयाबीन में मांग न रहने से भाव में गिरावट दर्ज की गई। वहीं फरवरी महीने में आठ लाख टन सोयाबीन की आवक मंडियों में देखने को मिली है, जबकि अक्टूबर से फरवरी के बीच कुल आवक पिछले साल से एक दशमलव चार एक परसेंट घटकर सत्तर लाख टन पर पहुंच गई है। वहीं अक्टूबर से फरवरी तक बावन लाख पाँच हज़ार टन सोयाबीन की क्रशिंग की गई, जो कि पिछले साल की तुलना में पाँच दशमलव चार एक परसेंट कम है। वहीं किसान और स्टॉकिस्ट और प्रोसेसर के पास जानकारों का कहना है कि अभी भी छिहत्तर लाख छत्तीस हज़ार टन सोयाबीन उपलब्ध है, जब जबकि पिछले साल फरवरी के अंत में कुल स्टॉक अस्सी लाख छिहत्तर हज़ार टन था। दरअसल सोया मील के घटते भाव के चलते सोयाबीन में दबाव देखने को मिल रहा है। बीते सप्ताह भी सोया मील के भाव एक हज़ार से पंद्रह सौ रुपये प्रति टन कमजोर रहे। वहीं ब्राजील और अर्जेंटीना में सोया मील के भाव भारत की तुलना में काफ़ी सस्ते में ट्रेड हो रहे हैं। हालांकि एशियाई देशों की भारतीय सोया मील की डिमांड अच्छी है। वहीं मंडियों में सोयाबीन की आवक लगातार हो रही है, जिससे सप्लाई की कोई समस्या नहीं है। वहां दे, वहीं देखा जाए तो सोया तेल में मजबूती का सपोर्ट मिलने से फिलहाल गिरावट पर लगाम लगता दिखाई दिया है। वहीं सोयाबीन की तेजी के लिए जानकारों का कहना है कि सोया मील के भाव में मजबूती आना जरूरी है। अगले महीने में अर्जेंटीना सोयाबीन की कटाई शुरू हो जाएगी, जिसके चलते भारतीय सोया मील में तेजी की उम्मीद फिलहाल काफ़ी कम हो चुकी है। वहीं अगर देखा जाए तो किसानों, स्टॉकिस्टों और प्लांटों के पास भी कुल स्टॉक छिहत्तर लाख टन के आसपास है। वहीं उम्मीद की जा रही है कि सोयाबीन के यहां से बढ़ने की गुंजाइश केवल 100 से डेढ़ सौ रुपये की है। वहीं अगर गिरावट की बात की जाए तो 50 से पचहत्तर रुपये तक का मंदा देखने को मिल सकता है। Bureau report, market times TV.